हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yatharth Hindi education classes में, जहां हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्न हम पढ़ेंगे। और ये क्लास आपकी हिंदी टीजीटी पीजीटी नेट की परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इससे पहले की क्लास में हमने पचास तक के क्वेश्चन देखे थे, उससे आगे क्वेश्चन आज पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। आज का पहला प्रश्न है, जो बंध नहीं सका नहीं सका, जो बंध नहीं सका किसकी काव्य रचना है? यह काव्य रचना किसकी है बताना है आपको। ऑप्शन है नेमीचंद्र जैन, भारत भूषण अग्रवाल, गिरजा कुमार माथुर, प्रभाकर माचुए। राइट आंसर है ऑप्शन सी गिरिजा कुमार माथुर। जो बंध नहीं सका यह रचना है गिरिजा कुमार माथुर की। अगला प्रश्न है, अंधेरे में कविता को अस्मिता की खोज किस विद्वान के द्वारा कहा गया है? अंधेरे में कविता है मुक्तिबोध की, मुक्तिबोध की यह कविता है। इसे अस्मिता की खोज किसने कहा है? रामस्वरूप चतुर्वेदी, नामवर सिंह, निर्मला जैन, इंद्रनाथ मदान। राइट आंसर है ऑप्शन बी नामवर सिंह। अंधेरे में कविता को अस्मिता की खोज कहा है नामवर सिंह ने। मुक्तिबोध की रचना ब्रह्म राक्षस किस विधा की रचना है? निबंध, कहानी, लंबी कविता, उपन्यास। राइट आंसर है ऑप्शन सी लंबी कविता। मुक्तिबोध की जो रचना है ब्रह्म राक्षस वह एक लंबी कविता है। निम्न में से कौन सी रचना कुंवर नारायण की नहीं है? जो रचना कुंवर नारायण की नहीं है, अपने सामने, संवाद तुमसे, कोई दूसरा नहीं, हाशिए का गवाह। राइट आंसर है इसके लिए संवाद तुमसे। नहीं वाली आपको बतानी थी, नहीं वाली, तो इसके लिए राइट आंसर है संवाद तुमसे, यह रचना कुंवर नारायण की नहीं है। अगला प्रश्न है, संवाद तुमसे रचना, संवाद तुमसे रचना निम्न में से किस तार सप्तक में संग्रहित है? प्रथम तार सप्तक, द्वितीय तार सप्तक, तृतीय तार सप्तक, चतुर्थ तार सप्तक। राइट आंसर है ऑप्शन सी तृतीय तार सप्तक। संवाद तुमसे यह रचना तृतीय तार सप्तक में संग्रहित है।
समय देवता किसकी कविता है? रचना का नाम है समय देवता। कविता विधा की रचना है। किसके द्वारा लिखी गई है? Bhavani Prasad Mishra, Naresh Mehta, Shamsher Bahadur Singh, Ramswaroop Chaturvedi. Right answer option B है, नरेश मेहता की रचना है। ऑप्शन बी, नरेश मेहता। अगला प्रश्न है, तीसरा पक्ष किसकी रचना है? तीसरा पक्ष किसकी रचना है? लक्ष्मीकांत वर्मा, रामदरस, रामदास मिश्र, रामदरस मिश्र हो गए, राजकमल चौधरी, श्रीकांत वर्मा। राइट आंसर है ऑप्शन ए, लक्ष्मीकांत वर्मा की रचना है तीसरा पक्ष, लक्ष्मीकांत वर्मा। युयुत्सावादी कविता आंदोलन, इसके प्रवर्तक कौन है? युयुत्सावादी कविता आंदोलन के प्रवर्तक का नाम बताना है। राजकमल चौधरी, परमानंद श्रीवास्तव, सलभ श्री राम सिंह, वीरेंद्र कुमार जैन। तो युयुत्सावादी कविता आंदोलन के प्रवर्तक सलभ श्री राम हैं। अगला प्रश्न है 1960 के बाद के काव्य आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? जो 1960 के बाद का काव्य आंदोलन रहा उसका नाम बताना है। समकालीन कविता, सहज कविता, साठोत्तरी कविता, ए और सी दोनों। राइट आंसर ऑप्शन डी है, ए और सी दोनों, यानी कि 1960 के बाद का जो काव्य आंदोलन था उसे समकालीन कविता और साठोत्तरी कविता इन दोनों ही नाम से जाना जाता। अगला प्रश्न है, नए इलाके में काव्य संग्रह किसके द्वारा लिखा गया है? काव्य संग्रह का नाम है नए इलाके में। Arun Kamal, Shrikant Verma, Shyam Narayan, Sudama Pandey Dhumil. Right answer option A है, अरुण कमल के द्वारा लिखा गया काव्य संग्रह है नए इलाके में अरुण कमल। निम्न में कौन कवि नवगीत कविता से संबंधित नहीं है, जो कि नवगीत कविता से संबंधित नहीं है? शंभुनाथ सिंह, गोपाल दास नीरज, वीरेंद्र मिश्र, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन डी बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। यह नवगीत कविता से संबंधित नहीं है। इसके अतिरिक्त शंभुनाथ सिंह, गोपाल दास नीरज और जो वीरेंद्र मिश्र हैं यह नवगीत कविता से संबंधित कवि हैं। अगला प्रश्न है कि सदियों का संताप किसकी रचना है? सदियों का संताप, इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है सदियों का संताप, ओम प्रकाश वाल्मीकि। अगला प्रश्न है सहजन, सहजन अगला प्रश्न है, सहजन बरसन सो सुनियो, जो सपने नहीं कान, सो जय आरज शब्द। पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? सहजन बरसन सो सुनियो, जो सपने नहीं कान, सो जय आरज, यह शब्द, आरज शब्द पंक्ति किसके लिखी है? राइट आंसर ऑप्शन ए है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की यह पंक्ति है। यौवन के तीर पर प्रथम था आया जब स्रोत सौंदर्य का, पंक्ति किसकी है? यौवन के तीर पर प्रथम था आया जब स्रोत सौंदर्य का। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की यह पंक्ति है। बालकृष्ण भट्ट का उपन्यास नूतन ब्रह्मचारी। नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास विधा की रचना है और बालकृष्ण भट्ट के द्वारा लिखा गया है, तो इसका प्रकाशन वर्ष बताना है। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ छियासी ईस्वी में बालकृष्ण भट्ट का जो उपन्यास है नूतन ब्रह्मचारी, यह लिखा गया है अठारह सौ छियासी ईस्वी में। धूर्त रसिकलाल उपन्यास किसकी रचना है? रचना का नाम है धूर्त रसिकलाल और विधा इसकी है उपन्यास। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी लज्जाराम मेहता। धूर्त रसिकलाल उपन्यास जो है लज्जाराम मेहता के द्वारा लिखा गया है। ठेठ हिंदी का ठाट किस विधा की रचना है? ठेठ हिंदी का ठाट किस विधा की रचना है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन सी उपन्यास। ठेठ हिंदी का ठाट यह उपन्यास विधा की रचना है। अगला प्रश्न है, निम्न में से प्रेमचंद्र के किस रचना में विधवा विवाह की समस्या का चित्रण किया गया है? ये सारी रचनाएँ प्रेमचंद्र जी की हैं, इनमें से कौन सी रचना है जिसमें विधवा विवाह का, विधवा विवाह की समस्या का चित्रण है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है प्रेमा। जो इनकी रचना प्रेमा है, इसमें विधवा विवाह की समस्या का चित्रण मिलता है। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद्र की रचना चौगान ए हस्ती का हिंदी रूपांतरण किस नाम से हुआ? इसका हिंदी रूपांतरण बताना है किस नाम से हुआ। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी रंगभूमि। चौगान ए हस्ती जो प्रेमचंद्र की रचना है, इसका हिंदी रूपांतरण रंगभूमि नाम से हुआ। अगला प्रश्न है, राम रहीम उपन्यास किसने लिखा?
इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, राधिका रमण प्रसाद सिंह की रचना है राम रहीम, राधिका रमण प्रसाद सिंह। अगला है कि इनमें कौन सी रचना चतुर्सेन शास्त्र चतुर्सेन शास्त्री की नहीं है, जो बतानी है नहीं है उसके बारे में। ऑप्शन है देहाती दुनिया, हृदय की परख, अमर अभिलाषा, वैशाली की नगरवधू। और राइट आंसर है ऑप्शन ए, देहाती दुनिया। यह चतुर्सेन शास्त्री की रचनाएँ नहीं है, रचना नहीं है। इसके अतिरिक्त हृदय की परख चतुर्सेन शास्त्री की रचना है, हृदय की परख चतुर्सेन शास्त्री की रचना है, अमर अभिलाषा भी और वैशाली की नगरवधू, ये तीनों ही चतुर्सेन शास्त्री जी की रचनाएँ हैं। देहाती दुनिया किस प्रकार का उपन्यास है? देहाती दुनिया एक उपन्यास विधा की रचना है, तो यह किस प्रकार का उपन्यास है बताना है। आंचलिक उपन्यास, ऐतिहासिक उपन्यास, सामाजिक या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर ऑप्शन ए है देहाती दुनिया आंचलिक उपन्यास है। नारी उपन्यास के लेखक हैं, नारी किसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, सिया रामशरण गुप्त के द्वारा लिखा गया उपन्यास है नारी। ऑप्शन बी, सिया राम शरण गुप्त, नारी उपन्यास सिया राम शरण गुप्त ने लिखा। अगला प्रश्न है पौमचरिउ रचना में कितने कांड हैं? पौमचरिउ रचना में कितने कांड हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पाँच। जो पौमचरिउ रचना है इसमें कांडों की संख्या है कुल पाँच। अगला प्रश्न है कि महापुराण रचना में कितने महापुरुषों के जीवन का वर्णन मिलता है? जो महापुराण रचना है इसमें कितने महापुरुषों के जीवन का वर्णन मिलता है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी तिरसठ। महापुराण में तिरसठ महापुरुषों के जीवन का वर्णन मिलता है। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। क्वेश्चन अगर यूजफुल लगे हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।